नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। मुझे ये बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि मेरा ये जो चैनल है, बड़े लोग तो इसे देखते ही हैं, साथ में छोटे छोटे बच्चे भी इसे देखते हैं। एक पाँच साल का बच्चा, सबसे छोटा व्यूअर मेरा पाँच साल का, वो देखता है, तीन साल के बच्चे भी देखते हैं। जो पाँच साल का बच्चा है, मानव नाम है उसका, तो वो भी देखता है। और जब उसने मेरा लाइव सेशन देखा तो वो अपनी मम्मी से कहने लगा, मम्मी ये मेरा नाम क्यों नहीं ले रही हैं, जबकि लाइव ख़त्म हो चुका था, इनसे बोलो ना मेरा नाम लें। इसलिए आज सबसे पहले मानव का नाम। और एक जो है बच्चा फर्स्ट क्लास में पढ़ता है, अंशु नाम है, वो तो मैसेज भी करता है मुझे। मुझे बहुत खुशी होती है। यहाँ तक कि हमारे जो खंड शिक्षा अधिकारी हैं श्री वेद यादव सर, वो मिले, उन्होंने बताया कि ममता मेरा बेटा आपके वीडियोस देखता है और बहुत खुशी से देखता है, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मैंने सोचा क्यों ना आज मैं सिर्फ एक कहानी अपने छोटे छोटे नन्हे मुन्ने व्यूअर्स को सुनाऊं। अच्छा, जितने भी छोटे बच्चे ये कहानी सुनेंगे, लास्ट में मैं कुछ क्वेश्चन पूछूंगी, ध्यान से सुनना और उसका जवाब फिर जरूर देना, ठीक है? और अपनी क्लास और अपना नाम लिख के देना, क्योंकि इस बार इस वीडियो पे सिर्फ जो छोटे वाले बच्चे हैं ना, सिर्फ उनको मैं रिप्लाई करूंगी। अब कहानी शुरू होती है। एक बार एक मुर्गी का बच्चा था, लेकिन तब वो बच्चा नहीं था। सबसे पहले बच्चे होने से पहले क्या होता है, अंडा होता है ना, तो अंडा था मुर्गी का। तो मुर्गी का अंडा अपने जगह पे रखा हुआ था जहां उसकी मम्मी रख के गई थी, घोंसले के अंदर बना के, छोटा सा घर बना के, है ना। फिर क्या हुआ, मुर्गी जो थी वो जंगल में चली गई दाना लाने के लिए, और उसी समय वो अंडा फूटा और उसमें से मुर्गी का बच्चा बाहर आ गया। मुर्गी के बच्चे को क्या कहते हैं, चूजा, चूजा कहते हैं, ठीक है। तो वो चूजा बाहर आ गया। अब जब बाहर आया तो वो सबसे पहले किसे ढूंढेगा, मम्मी को ढूंढेगा ना अपनी। तो वो कहने लगा, मेरी मम्मी कहाँ है, मेरी मम्मी कहाँ है, ऐसे ऐसे ढूंढने लगा, ची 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 मेरी मम्मी कहाँ है, ऐसे करने लगा। उसके बाद फिर वो धीरे धीरे चल के गया। सबसे पहले उसको मिली एक गाय। तो गाय जब मिली, गाय को क्या कहते हैं, काऊ। तो जब वो मिली तो उसने बोला, क्या तुम मेरी मम्मी हो? तो गाय बोली, नहीं, मैं तो जानवर हूँ, तुम तो पक्षी हो, भला मैं तुम्हारी मम्मी कैसे हो सकती हूँ? मॉ, मैं तुम्हारी मम्मी नहीं हूँ, ऐसे करके बोली।
उसने कहा अच्छा। फिर आगे चला गया। फिर उसको मिली एक चितकबरी बिल्ली। चितकबरी मतलब थोड़ी थोड़ी ब्लैक थी, थोड़ी थोड़ी वाइट थी। तो बिल्ली मिली, बिल्ली मतलब कैट है ना, तो कैट मिली। तो उसने बोला, सुनो सुनो, क्या तुम मेरी मम्मी हो? तो बिल्ली ने बोला, मियाओ मियाओ, मैं तुम्हारी मम्मी कैसे हो सकती हूँ? देखो मेरे तो पूंछ है, तुम्हारे ऐसे पूंछ नहीं है ना? देखो मेरे तो ऐसे ऐसे पंजे हैं, तुम्हारे पंजे नहीं है ना? मैं तो चितकबरी हूँ, जबकि तुम तो रंग बिरंगे हो। तुम्हारी मम्मी तो कोई रंग बिरंगी होंगी, मैं तुम्हारी मम्मी नहीं हूँ, मैं तो बिल्ली हूँ। चूजा दुखी हो गया, वो फिर आगे बढ़ा। जब आगे गया तो उसको पता है कौन दिखाई दिया? हाथी, एलिफेंट। एलिफेंट ऐसे सूंड हिलाते हुए जा रहा था। तो उसने बोला, सुनो सुनो, क्या बोला चूजे ने? साथ में बोलो, क्या तुम मेरी मम्मी हो? ऐसे पूछा। तो एलिफेंट ने बोला, एलिफेंट ऐसे करके जैसे बोलते हैं ना, सूंड उठा के बोला, अरे मैं तुम्हारी मम्मी कैसे हो सकता हूँ भाई? देखो मेरे तो सूंड हैं, मेरे तो चार पैर हैं। एलिफेंट के फोर लेग्स होते हैं ना, तो बोला मेरे तो चार पैर हैं, तुम्हारे तो दो ही पैर हैं, तुम्हारी मम्मी के भी दो ही पैर होंगे, मैं तुम्हारी मम्मी नहीं हूँ। चूजा बहुत दुखी हो गया, दुखी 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 होके जाने लगा। फिर पता है कौन मिला उसको? उसको मिली एक बकरी। तो वो बकरी से बोलता है, सुनो सुनो, क्या तुम मेरी मम्मी हो, है ना, ऐसे बोला। तो बकरी बोली, नहीं नहीं, मैं तुम्हारी मम्मी कैसे हो सकती हूँ? मैं ऐसे बोली, बोली मेरे देखो ऐसे कान है ना, तुम्हारे ऐसे कान है नहीं है ना, मैं नहीं हूँ तुम्हारी मम्मी, तुम्हारी मम्मी तुम्हारे जैसे दिखती होंगी। तो बोला अच्छा। तो बकरी ने पता है क्या बोला? बकरी ने बोला, पता है तुम्हारी जो मम्मी होंगी वो बोलती होंगी कुकड़ुकू कुकड़ुकू, और देखो मैं कैसे बोलती हूँ, मैं तो बोलती हूँ मैं मैं ऐसे। बोला अच्छा। फिर चूजा आगे गया, जाता रहा जाता रहा दुखी होके। पता है उसको फिर एक मुर्गी दिखाई दी, उसकी मम्मी। उसने देखा, अरे इनके तो टू लेग्स हैं, दो पैर हैं, मेरे भी दो पैर हैं, और मेरे जैसे जैसे मेरी पूंछ है, बिल्ली वाली पूंछ नहीं, दूसरी वाली पूंछ होती है ना उसकी, बोला ऐसे ही तो इनके भी है।
मेरे भी चोच है, इनके भी चोच है। तब तक उसने देखा कि जो उसकी मम्मी थी वो बोली कुकड़ू कुकड़ू वो समझ गया कि यही मेरी मम्मी। वो दौड़ के गया, दौड़ के गया। बताओ चूजे ने क्या पूछा? आप लोग बताओ, अब मैं नहीं। चूजे ने उनसे क्या पूछा? क्या तुम, हाँ सही बोल रहे हो, क्या तुम, हाँ मेरी मम्मी हो, यही पूछा। तो जब पूछा तो मुर्गी ने पता है क्या कहा? हाँ मैं ही तुम्हारी मम्मी हूँ। ऐसे अपने पंख फैलाए, ऐसे प्यार से अपने बच्चे को ऐसे गले लगा लिया, बोली हाँ मैं ही तुम्हारी मम्मी हूँ। तो उसको खूब प्यार किया, खूब प्यार किया, बस वो अपनी मम्मी से मिल गया। फिर उसकी मम्मी ने उसको खूब सारी चीजें, जंगल में गई थी ना जो भी लेने, वो सब खिलाया उसको। कहानी खत्म। अब हमें आप सबसे ये पूछना है, दो चीज पूछेंगे। सबसे पहली बात, जो चूजा था उसको रास्ते में कितने जानवर मिले वो बताना है, ठीक। और दूसरी बात, अगर आप लोग को उस चूजे का कुछ नाम रखना हो, जो भी नाम रखना चाहो खूब अच्छा सा, तो आप उसका क्या नाम रखोगे ये मुझे लिख के भेजना। और जो छोटे बच्चे हैं अगर वो नहीं लिख पाए, इतना सारा टाइप नहीं कर पाए, तो वो अपने मम्मी या पापा से कह दें कि वो आपका नाम लिखें, आपकी क्लास लिखें, और आप उनको आंसर बता देना कि कौन-कौन से जानवर मिले और चूजे का क्या नाम रखोगे, तो वो लिख के भेज देंगे, ठीक है ना। मैं आप लोग के मैसेज का वेट कर रही हूँ और मैं सिर्फ इस बार छोटे-छोटे बच्चों को रिप्लाई करूँगी। और सारे बच्चे ऐसे अच्छे से पढ़िए, ठीक है, शैतानी मत कीजिए, लेकिन थोड़ी-थोड़ी कर भी लीजिएगा, है ना। शैतानी करना भी अच्छी बात होती है, मैं भी शैतानी करती हूँ, पता है। Okay bye, take care, love you बच्चों।